तो हेलो गैस कैसे हैं आप सब और आज इस वीडियो आप सभी का बहुत-बहुत सवागत है आज आज मैं आपके लेके आगए आज वीडियो के अंदर टॉप 5 बेस्ट मॉनिटर विच अंडर 20,000 रुपीज आज आज बात करेंगे आज पांच मॉनिटर के बारे में जो की अराउंड 20,000 के अंडर आ जाते हैं जो यह जो मॉनिटर से सारे मेरे को लगता है महंगी हो गए है अचली क्यों बहुत टाइम पहले भी यह वाली वीडियो में बनाई है अगर यह से मॉनिटर अभी मैंस में दिखाऊंगा आपको वाला मैन मॉनिटर उस्टेम लगताया था तो अराउंड 15,000 रुपीज का था वट गाईज वो 17,000 का हो गया है आज वो टेक्सिस की वरसे हुए है अगर आप लोग अब ले रहे हैं तो sorry for that but अगर आप ले चुके हैं आपके लिए विल्कुट आपने मनी सेफ करी अपनी So without an infinite layers guys let's get jump right into it Now guys सारी के सारी मैंने मैंने देखे हैं सारी के सारी मैंने Amazon पर देखे हैं So पता नहीं Amazon के प्राइजिंग के विए से शायद rates यह महंगे हुए हैं बाकी मुझे नहीं पता लेकिन हम फिर भी cover करते हैं सारे के सारे मॉनिटर So guys जो पहला मॉनिटर हमारे इस लिस्ट के अंदर आज आता है वो है LG की तरफ से Yes guys monitor बहुत अच्छे होते हैं मेरे मेरे प्रेफरेंस से आपको नहीं पता मुझे कौन सा पसंद आता है बाट गाइस सबसे पहले जो मॉनिटर है 17,199 रुपीज का मॉनिटर आ जाता है एमाजन के उपर जैसी देख सकते हैं से इमेजे से बहुत जादा एलियंड लुक के साथ ए मॉनिटर आता है यह जो मॉनिटर था मैं यही बता रहा था कि यही वारा मॉनिटर जो मैंने पहले देखा था यह अराउंड 14,500 या फिर 15,500 का था था एसी बजट का रेज का था मेरे को अच्छा याद नहीं है मैंने इसको 15 and around के बीच में देखा था था बट गाइस अब यह 2,000 रुपीज मेंगा हो गया है जो सेकिंड मॉनिटर मैं लिस्ट के अंदर है वह देल की तरफ से यह बहुत अच्छे मॉनिटर बनाती है तो यह हमारा डेल की तरफ से सीरीज का मॉनिटर आ जाता है जो की LED बैकलिट मॉनिटर है और इसके अंदर 21.5 इंची आपको डिस्पले देखने को मिल जाएगी सारे के सारे के सारे जो लिंक है मैंने डिस्पीश में डाल तो यह आप देख सकते हैं यह मॉनिटर बहुत बहुत अच्छा आता है अगर प्राइस की बात करें तो इसका आता है प्राइस अरॉण 11,629 रुपीश जो थर्ड मॉनिटर वाइस लिस्के अंदर है वह भी LG की तरफ सी मॉनिटर है LG की तरफ सी इस मॉनिटर है 22 MP68 BQ का मॉडल नंबर है 22 इंच इस पुल HD IPS मॉनिटर है यह LED मॉनिटर है जैसे मैंने बता है फुल HD डेजलूशन के साथ आता है अगर इसका प्राइस देखेंगे तो आपको अच्छा लएगा अगर इसका इसके अदर फिर देखेंगे तो इसका जो मैटल बेस है बुलिट है पर फिर जो बेजल से बहुत ज्यादा नेला जैसे मैंने आपको और बाइटर में दिखाया तो यह वाला मॉनिटर बिल्कुल बेस्ट रहेगा अगर आप स्टार्ट करें विकास का जो प्राइज है वह बहुत अच्छा और साइस है जो आपको डिस्प्ले मिलती है वह IPS टेक्नोलोची है तो आपके color viewing angles होंगे बिल्कुल rich होंगे deep blacks होंगे vivid colors अगर मैं next monitor की तरफ बढ़ों तो हमारा हालता है LG की तरफ से 25 UMP58 तो यह जो है monitor है 25 इंचिस का 21 by 9 aspect ratio का monitor है बिल्कुल white screen monitor है अगर आप video editing करते है photo editing करते है तो यह वाला monitor आपके लिए best रहेगा इसके तर आपको क्योंकि srgb over 99% भी मिलता है तो आपको 25 इंचिस का मिलता है Full HD IPS monitor ही है जैसे कि मैंने आपको पहले ही बताया था कि इसके में जो view angles होएंगे deep blacks color vivid होएंगे यह जो pricing है बहुत अच्छी pricing है इसकी और आप 16,500 रुपीस का यह आपको Amazon से मिल जाएगा और अभी 20% off पे चल रहा है अभी इसके में जाएगा जाएगा था अच्छा मोनिटर आपको सिंगल मोनिटर अगर आपको आपको एक वाइडर फील्ल दे सके तो यह वाला मोनिटर यह बेस वाला मोनिटर है यह भी डेल की तरफ से S-Series का मोनिटर है लेकिन यह 24 इंची फुल-HG LED मोनिटर है इसके तरह आपको आपको अच्छा मिलता है तो मुझे पता नहीं क्यों प्राइज रखाए नहीं मोनिटर है आपको अच्छा मिलता है यह आपको आपको पस्ता है तो कमेंट सेक्शन जरू कता है आपने और यह नहीं बिडियो का नहीं बिडियो का देख और गलवाली वीडियो में चाहते हैं तो फिसे बेला इकन नोसे दबा लिगिए तो आफ संदे अफ जीर स्पस्काइब तरड़ साफसाथ हश्टाग नॉक्रिंट स्कार्ड प्लस सज्टाग यॉड़ीय। एट गाइस हमने फैम निखवाया क्योंकि मैं एम कारा है 5000 subscribers in 2017 सोलो भुजे पता है आप लोगो कर सकते हैं subscribe to the channel and till the time rest guys and I'll catch you guys in my next video